हलो फ्रेंड्स यूट्यूब के इस बिलाट अक्रेमी चनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है मैं हूँ गिरिश कुमार भाटी और आज हम डेसिमल का मल्टिप्रेकिशन सिखेंगे विद टैन, हंड्रेट, एंड थाउजन वैसे हमारे बहुत सारे वीडियोज आपने देखे होंगे उसमें डेसिमल, बोड मास, डेसिमल के बेजिक्स और डेसिमल के अडिशन्स को कवर किया गया है अगर आपने नहीं देखाया तो आप देख सकते हो आए आज कुछ नया सिखते हैं कि डेसिमल का मल्लिप्रिकेशन कैसे करते हैं वो भी टैन, हंड्रेट और थाउजन से चलिए सुरू करते हैं पहले हम एक रूल सिखेंगे और रूल सिखने के बाद हम आगे बढ़ेंगे कि मल्लिप्रिकेशन कैसे करना है जब भी आप कोई डेसिमल का मल्लिप्रिकेशन करते हो और स्पेशियली आप उसको टैन से, हंड्रेट से और थाउजन से मल्लिप्रिकेशन करते हो तो आपको क्या करना है? पॉइंट को जंप कराना है जो आपका point दिख रहा है उस point को right hand side में jump कराना है जब आप multiply कर रहे हो जब भी आप multiply करते हो तो point को right hand side में jump कराना है तो एक बात तो हमें समझ में आ गया कि जब multiply होगा और वो भी multiply 10 से 100 से 1000 से होगा तो हम point को right side jump कराएंगे बट right side कितना jump कराना है तो जितने 0 होंगे उतने हम jump करवाएंगे, अगर 10 है तो 1 jump करवाएंगे, 100 है दो jump करवाएंगे, 1000 है तो 3 jump करवाएंगे, अब दोने रोल को combine करके हम sum को solve करते हैं कैसे, अब यहाँ पे number दिया हुआ है 23 point, यहाँ पे number दिया हुआ है 23.324, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमे पॉइंट दिया हुआ है 3 के पहले तो हम क्या करेंगे अगर हम इसको 10 से multiply कराते हैं मानते हैं कि अगर हम 10 से multiply कराते हैं तो हम एक point right side में jump करवाएंगे क्यों एक point क्योंकि हमारे पास 1 0 है तो हमारा point ये रहा multiply है इसलिए right side में जाना है और 10 है इसलिए एक ही jump हम करवाएंगे तो ये इस तरीके से jump करेगा तो हमारा answer हो जाएगा 233.24 चलो next try करते हैं हम इसको 100 से multiply करवाएंगे point हमारा यहाँ पे है यहाँ पे multiply दिया हुआ है तो हम right side में जाएंगे और 2 0 है 100 है 2 0 है तो हम 2 jump करवाएंगे one two तो हमारा answer हो जाएगा two thousand three hundred thirty two point six nine next हम देखते हैं अगर आपको इसको thousand से multiply कराना है तो वैसे भी multiply है right side में जाएंगे thousand है 3 0 है तो हम एक दो तीन तीन 0 हम jump करेंगे तो हमारा answer हो जाएगा यहां पर point है वो number के last में आ रहा है तो आप चाहो तो उस number को finish करने के लिए number को show करने के लिए आप 0 दिखा सकते हो next अगर हम वापस इसको 10 से multiply करेंगे तो right side जाएंगे one jump करेंगे यह one jump होगा ऐसे तो यह point six के पहले आ जाएगा six nine eight next इसको हम hundred से multiply कराएंगे multiply है जाएट side में जाएंगे दो zero है दो jump करेंगे one two यह point seven के पहले काफी आसान है यह चीज मगर आपको दोर लिया रखना है multiply में राइट side जाना है और जितने आपको ऐसे याद रखो कि multiply है तो आपको right side में जाना है चलिए अब हम decimal का division करते हैं वो हम ten hundred और thousand से करेंगे तो अभी हमने multiply देखा था तो multiply में हमने जो किया वही का वही करना है मगर याद रखना है कि इसमें हम थोड़ा सा left side जाएंगे तो अगर आपको division करना है तो division में आप क्या करोगे left side जाओगे जितने zero होंगे उतने आप left side में जाओगे मैं एक छोड़ी सी trick दे रहा हूं जैसे आप division का symbol बनाते हो तो symbol बनाते वक्त आप एक दो dot के बीच में एक line बनाते हो तो आप उस line से आप एक ऐसे arrow याद कर लिजिए कि हमें जब division होगा तो हमें left side में जाना है वापस decimal का division तो कर रहे हैं मगर हम 10, 100 और 1000 से कर रहे हैं इसलिए फिर वापस हम आगे जाएंगे तो 23.324 divided by 10 कर रहे हैं 10 करने से क्या होगा कि यह division है और 10 है तो हम left side में एक jump करेंगे तो point हमारा यह रहा left side में हम एक jump करेंगे तो यह 2.3324 हो जाएगा next हम इस number को 100 से divide कर रहे हैं divide है left side में जाना है 2 0 है 2 jump करना है तो यह point हमारा यह रहा 1 2 मतलब यह number point है वो 2 के आगे चला गया है और वैसे भी हमारे पास 2 के पहले कोई number नहीं है तो हम एक divide है left side में जाएंगे 3 0 है 3 jump करेंगे 1 2 3 वैसे भी number के पहले point आया है और point के पहले कोई number नहीं है तो हम एक यहाँ पे 0 लगा देंगे तो 0.324329 नेक्स्ट हम इसको 10 से divide करवाएंगे तो divide है left side जाएंगे 10 है 1 0 तो यह 1 0 ऐसे jump कर लेगा और point नमबर के पहले आया है और point के पहले कोई number में है तो 0 point करकर 2468 कर देंगे वापस मैं आप एक और number लिए देता हूं ताकि equation वापस दिपिटना हो जाए मैं इसको फिर से 10 से divide कराऊंगा divide है left side में जाएंगे 1 0 है 1 jump होगा left side में गया 1 0 1 jump तो 3.2469 काफी आसान है बट याद रटना है कि अगर आपको division करना है तो left side में जाना है divide करना है तो left side में जाना है और multiply करना है तो right side में जाना है जितने 0 होते हैं उतने जहम करना है आगे की बाद हम किसी भी decimal को fraction में कैसे लिए सकते हैं वो हम समझेंगे तो किसी भी decimal को fraction में लिखते वक्त क्या करना है हमने जो अभी rule यूज़ किया था वैसे ही थोड़ा सा rule यूज़ करना है अब क्या करेंगे यहाँ पर point के बाद में एक number है तो मैं इसको ऐसे लिखूँगा 43 point के बाद में एक number था इसलिए मैंने इसको 10 लिख दिया आप चाहो तो इसको ऐसे भी लिख सकते हो यहाँ पर point के बाद में एक number था इसलिए मैंने इसको यहाँ पर लिख दिया और एक number होने की वज़़े से मैंने इसको 10 लिख दिया यहाँ आप ऐसे लिखो या ऐसे लिखो दोनों में कोई difference नहीं है दोनों सेम ही होते हैं फिर यहाँ पर point के बाद में दो number है तो मैं इसको ऐसे लिख रहा हूँ नमबर के बीच में से आपको point निकाल देना है और आप चाहो तो इसको ऐसे भी लिख सकते हो point के पहले का number as it is point के बाद के number को आपको ऐसे लिख देना है point के बाद में दो number थे इसलिए मैं hundred लगा रहा हूँ अब point के बाद में दो number है तो मैं यहाँ पे zero रखूँगा और number में से point को निकाल देंगा point के बाद में एक दो तीन number है मैं thousand लिखूँगा और point के पहले और point के बाद में नमबर के अंदर जो point हा उसको मैं remove कर दूँगा फिर next यहाँ पे point के बाद में सिर्फ एक ही number है तो मैं यहाँ पे ten लिख रहा हूँ और point के पहले zero है कोई इसका meaning नहीं रहेगा कोई value नहीं रहेगी तो मैं सिर्फ two अगल लिख रहा हूँ point के बाद में दो number थे 100 आ जाएगा और point के बाद 32 था 32 था बने 32 लिख दिया point के पहले zero की कोई value नहीं है point के बाद में दो number है 100 लिख दिया और अब मैं इस number में से point को निकाल दे रहा हूँ यहाँ पर point के बाद में one two three number है one two three zero लगा दिये अब number में से point को निकाल दे रहा हूँ आप चाहो तो इसको ऐसे बिले सकते हो point के पहले जो number है उसको as it is point के बाद में तीन number थे तीन number लिख दिये और zero का कोई value नहीं है तो यहाँ पर three हो जाएगा आप ऐसे लिखो ऐसे लिखो कोई difference नहीं है अभी हम बात करेंगे decimal को percentage में कैसे लेके जाना है decimal को percentage में लेके जाने के लिए हम क्या करते हैं multiply 100 करते हैं multiply 100 करते हैं और वैसे भी मैंने अभी अभी आपको सिखाया है कि किसी भी decimal का multiply 100 से करते हैं तो point को jump कराना होता है और multiply है तो आपको right side में jump कराना होता है तो चाहिए शुरू करते हैं मेरे पास decimal number है 2.46 को मैं percentage में लेके जा रहा हूँ तो मैं multiply 100 कर रहाँगा तो ये right side में 2 jump करेगा 1,2 तो ये 2,4,6 percentage हो गया आपकी जानकारे बता दूँ मैं percentage की value कभी 100 से ज्यादा नहीं होती मगर हम ये random नंबर pick up कर रहे हैं इसलिए आपको यहाँ पर percentage है वो 200 के around दिख रहे हैं मगर percentage है वो कभी भी 100 से ज्यादा नहीं होता है अगर मुझे इस नंबर को percentage में change करना है तो मैं इसको 3.427 into 100 करूंगा तो multiply में ये right side jump करेगा 1,2 तो 342.7 percentage हो जाएगा वापस इसको multiply कराएंगे 100 से तो ये right side में दो jump कराने आपको multiply है इसलिए तो 1,2 846.9 percentage हो गया similarly अगर इसको भी आप 100 से multiply कराओगे तो 2,002,002,002,002,002,002,002,002,002,002,002,002,002,002,002,002,002,002,002,002,002,002,002,002,002,002,002,002,002,002,002,002,002,002,002,002,002,002,002,002,002,002,002,002,002,002,002,002,002,002,002,002,002,002,002,002,002,002,002,002,002,002, ले रहे हैं इस तरीके से इसलिए आपको आंसर ऐसा दिखाई दे रहा है आसा करता हूँ आपको जो content दिया है वो समझ में आया है और वीडियो अगर आपको अच्छे लगती है तो like करें, share करें, subscribe करें और जो notification bell icon है उसको press करें ताकि हमारे आने वाले सारे वीडियो को पहली notification में मिल जाए कोविड 90 चल रहा है अपने family के साथ घर में quarantine में रहिए हर 20 minutes के बाद hand watch कीजिए आप भी safe रहिए आपकी family को भी safe रहिए safe रखिए thank you so much और हम class 10 की vacation batch के लिए online classes करने का सोच रहे है बट वो quarantine finish हो जाएगा उसके बाद हम एक और आपको एक बार और notification देंगे thank you so much stay tuned with us thank you for watching us